हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं वहीं दृत्य बार में वह 22 हो गया तथा तृत्य बार में सिटी स्केन करवाने पर 24 हो गया था मरीज लगबक 30 दिन बेंच सर्किट वह 45 दिन हाई फ्लो मास्क पर भरती रहा मरीज द्वारा ऐसा होसला रखा गया कि आखिरकार कोरोना को हारना ही पड़ा डौक्टर बियल मनसूरिया प्रमुट चिकिट सा अधिकारी द्वारा कहा गया कि ये मरीज द्वारा होसला रखना एवं चिकिट सकोवर नर्सिंग स्टाफ द्वारा समय समय पर देख रहे करने पर ही मरीज स्वस्त होकर आज डिस्टार्च किया जा रहा है मरीश की रिष्टेदार श्री तुलचा राम चोधरी जो की चिकित साले में मेल नर्स प्रतम पद पर कारे रत है इनके द्वारा भी मरीश की उचित देखबाल की गई मरीश का इलाज Dr. दिनेश परमार, Dr. गोर्धन सिंग्चोधरी, Dr. शालु परमार, Dr. अनिल सेटिया, Dr. विक्रम सिंग, Dr. शुरेश गैलोट, Dr. शुरेश चोधरी, Dr. अर्विंद विश्रोही, Dr. माल देफ, Dr. चिराग महेश्वरी, Dr. चिराग गोधारा, वर नर्सिंग स्टाफ अशोक कुमार, शुभास शोनी, महेश सोनी, ओग प्रकाश माली, महेश जाटोल, अंजु विश्रोही, विमला गौड, जोगेंद सहारण, ललीत, फिरोस खान, नरेश बेनिवाल, भजनला सैनी, प्रवीन कुमार, नंद किशोर, श्याम, अफतार मदन सिंग, भजनलाल, राजु, जै किशन आधी का विशेश सयोग रहा, जागु टीपे के समवादाता से डॉक्टर गोर्दन सिंग चौधरी इनका कहना है की? मरीज का सल्पॉंटेंस चुरू सही अच्छा था, मरीज का डाउन नहीं गया, अभी इसका वस्ला बरकरार है, और और उसकांड से उसकी रिक्री भी अच्छी हो. जागुग टीवी के बाड मेर से ठाकरा रहा मिघावल की रिपोर्ट जागुग झाल ुटोर्ट जागुग जागुग झाल